दोस्तों, मैं Garhwa Drishti से राहुल वर्मा आप सभी को चुनावी यात्रा में स्वागत करते हैं। सबसे पहले आज हम बात करते हैं रमना प्रखंड के रमना पंचायत में, जो वर्तमान मुखिया पहले से भी पाँच साल प्लस दो साल रही हैं। आज जानेंगे कि आपकी चुनावी मुद्दा क्या है। सबसे पहले आपको Garhwa Drishti में स्वागत है निर्मला जी।
धन्यवाद।
मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपकी चुनावी मुद्दा क्या है, आपने पाँच साल में कौन-कौन सा कार्य किया, कितने कार्य आपके अधूरे हैं। तो सबसे पहले आपने अपने पाँच साल के रीजन में कौन-कौन सा कार्य किया है?
पाँच साल के रीजन में कोरोना काल में दो साल तनी मर गया,
जी।
बाकी तीन साल मैंने हमको मौका मिला तो तीन साल में हमने सात सौ आवास बनवाया गरीब के, और ये जो अथी तीन सौ आऊ आवास प्लस में हमने मंगवाया, और पेंशन तीन सौ से ऊपर हमने पास कराया, शौचालय बनवाए नौ सौ, और स्क्रीन लाइट लगवाए सौ से ऊपर, और ये जो पानी सोलर जल मीनार से पाइपलाइन से पानी दिवाए जल मीनार गाड़ के,
जी जी।
और जो ये आपका आधार कार्ड पर मैंने देख रहे हैं कि हज़ार से ऊपर किए होंगे। और जो बच्चा लोग के स्कूल में भी ज़रूरी लगता है उनको भी किए। और देख रहे हैं कि सुकन्या में पाँच सौ से ऊपर हमने साइन करके लड़कियां लोग के हमने दिलवाए। और जो मर जाते हैं यहाँ पर गरीब जनता, उनका भी हम अपना से साथ दे के और उनका कार्यक्रम के माने हम लोग करवाते हैं। और जो गरीब व्यक्ति के बेटी बहन के शादी विवाह में हम लोग अपना से खर्च करके शादी ब्याह भी कराते हैं।
जैसे कि समाज सेवा, समाज सेवा भी करती है, गरीब लड़कियां का शादी कराना, गरीब के घर में मृत्यु हो जाए तो वहाँ कार्यक्रम में भागीदारी निभाना। तो आप तो समाज सेवा की है, मुखिया पाँच साल रही आप, तो आप वृद्धा पेंशन और विकलांग पेंशन में कितना कार्य किया?
हमने पाँच सौ, पाँच सौ ले ऊपर में हमने माने विकलांग पेंशन, विधवा पेंशन किए और उनका है और पास हुआ है, और फिर तुरंत हम बैठ के उनका दिलवाएंगे।
जैसे आप लहकती गर्मी देख रहे हैं, धूप देख रहे हैं, इस धूप में आपने पाँच साल कितना कार्य किया?
हमने पाँच सौ पाँच सौ ले ऊपर में हमने माने विकलांग पेंशन, विधवा पेंशन किए और उनका है और पास हुआ है और फिर तुरंत हम बैठ के उनका दिलवाएँगे।
जैसे आप लहकती गर्मी देख रहे हैं, धूप देख रहे हैं, इस धूप में आपने पाँच साल के दरमियान कितने चापाकल लगवाने का काम किया और कितने चापाकल बन को मरम्मती कराने का काम किया?
हमने यहाँ दो सौ चंपा कल गाड़े और डेढ़ सौ से मैंने देख रहे हैं कि ऊपर में मरम्मत करवाए हम। जनता गरीब के कि पानी अपना पिए, आप अच्छा से रहें हमारे जनता। और हमने यहाँ कचरा सफ़ाई करवाए, मार्केट के सर सफ़ाई करवाए और जो गली नली है वो सर सफ़ाई करवाए। गली नली में हम फिर से आपका नली बनवाए, पीसीसी बनवाए, पेवर ब्लॉक बनवाए सब। और हमने बहुत जनता के ज़्यादा से ज़्यादा मैंने सेवा किए हैं। और ऐसे तो सात साल हमको मिला, लेकिन दो साल तो हमको फंडे नहीं आया। और दो साल मान के चलिए कोरोना काल में हमारे जो है कि कोरोना काल में कोई अभी मैंने देख रहा है कि दो साल में कोई नहीं निकल रहे थे। और अभी तो प्रत्याशी लोग हैं कि अभी मैंने जाके गरीब जनता में बोल रहे हैं कि हम हैं, लेकिन उस दफ़े कोई नहीं थे। हम हम लोग मिल के हमारे मालिक, हमारे लड़का, हमने देख रहे हैं कि कोरोना सेंटर बनल था हमारे पंचायत भवन में और सबके हम लोग हाथ में खिलाए और क्वारंटाइन कर कर के यहाँ से भेजे कि क्वारंटाइन में अपना रहिए। फिर हमने राशन वहाँ पर भेजे कि क्वारंटाइन में अपना खाइए पीजिए, अच्छा से रहिए, कहूँ निकालना नहीं है। और हम लोग मैंने देख रहे हैं कि बहुत से बहुत हमने काम किया है यहाँ पर।
अगर जनता आपको दोबारा चुनाव जिता कर भेजती है तो सबसे पहले आप कौन सा काम को प्राथमिकता देंगे? रोज़गार के मामले में, शिक्षा के मामले में और वृद्धा पेंशन के मामले में सबसे पहले आप कौन सा काम को, तीनों काम में सबसे पहले कौन सा काम को प्राथमिकता देंगे आप?
सबसे काम रोज़गार देंगे जनता के कि हमारे जनता, गरीब जनता कहूँ भटके ना। हम दीवान
आप रमना पंचायत की जनता से क्या अपील करना चाहेंगे?
हम अपील यही करेंगे कि हमारे जितने नौजवान भाइयों हैं, माता और बहनों हैं, गार्जियन बुज़ुर्गों हैं, यही अपील करेंगे कि भारी से भारी मतों से हमको वोट दें और हमको विजय बनावें। हम फिर काम के एकदम भागीदारी लेकर और हम काम करेंगे। जैसे सीता मैया वनवास हुए थे अपने छोड़ के, वैसा हम अपने पति के छोड़ के, अपने बाल बच्चे के छोड़ के और अपने हम मायके छोड़ के हम सब समाज के काम करेंगे।
तो जनता से आप आप, आप अपना ये, जनता को छाप और क्रम संख्या कितना है बतला दीजिए।
हमारे तीन नंबर पर बल्लेबाज है छाप। हमारे यहाँ के जनता मत भूलें, हम हाथ जोड़ के मैं प्रणाम करती हूँ। बल्लेबाज छाप के हमारे कैसे हूँ निकालिए और फिर काम के हमको भागीदारी लीजिए अथी कीजिए, हमको जिता के काम पर फिर हमको आ जाइए लेने और हम देंगे।
बहुत रमना पंचायत के मुखिया निर्मला देवी के पति रामचंद्र राम जी से कि आपकी चुनावी मुद्दा क्या है, आप जनता को किस प्रकार सेवा करेंगे?
हमारे यहाँ चुनावी मुद्दा यह है, पहला चुनावी मुद्दा है कि यहाँ पर रोज़गार की कमी है। पहले रोज़गार की हम व्यवस्था करेंगे और रमना पंचायत के अंतर्गत हमारे जो भी बुनियादी समस्याएँ हैं, जैसे ज़मीन संबंधी समस्या है और बहुत ऐसे केसेस हैं जो न्यायालय में चल रहे हैं, हम लोग उसको ग्राम कचहरी लगा करके समस्या के आपस में समाधान कराएँगे। और रमना पंचायत सदर पंचायत को हम लोग मॉडल पंचायत बनाना चाहते हैं, ताकि यहाँ पर पूरे रमना पंचायत के अंतर्गत खपड़ा पोस न हो, सभी पक्का के मकान बनना चाहिए। इसके लिए मैं लड़ाई लड़ूँगा। हर घर में जल नल का सुविधा हो, इसके लिए मैं लड़ाई लड़ूँगा। हर घर में माल पेंशन की व्यवस्था हो, उसकी लड़ाई लड़ूँगा। और हर घर में राशन की कमी है, उसकी लड़ाई लड़ूँगा। आवास की कमी है, उसको मैं दिलवाऊँगा। गाँव टोला में नली सड़क प्रकाश की व्यवस्था है, उसको मैं करूँगा। जो बाकी काम यहाँ मॉडलाइट पंचायत बनाने के लिए यहाँ बाईपास रोड की कमी है, यहाँ स्ट्रीट लाइट नहीं जल रहा है, यहाँ पर लाइट के लिए व्यवस्था हम उसको कराएँगे। और यहाँ मेन फोकस है गाँव गली जो भी हैं संपर्क पथ, हम लोग जहाँ तक कमी रह गया है उसको समस्या को दूर करेंगे। और यहाँ पर बहुत लड़ाई लड़ करके कौशल विकास केंद्र का खुलवाया गया है, जो यहाँ के बच्चे और बच्चियों को अच्छा से शिक्षा दीक्षा मिल रहा है। और मैं प्रयास करूँगा कि अपने पंचायत के अंतर्गत बहुत बड़ा हम लोग चाहते हैं कि यहाँ विद्यालय की स्थापना हो, जो यहाँ पर पढ़ लिख करके हमारे आई ए बी ए पढ़ करके बाहर जाते हैं, अच्छा पढ़ाई पढ़ने के लिए यह पढ़ाई रमुना में ही मैं मांग करूँगा कि उनका अच्छा से पढ़ाई हो और उनको बाहर भटकना ना पड़े। सरकार से मैं निवेदन करूँगा कि उनकी अच्छा से स्टाइपन मिले, उनको पढ़ाई के खर्चा मिले, ताकि अच्छा पढ़ लिख करके वो डॉक्टर प्रोफेसर बने, इंजीनियर बने और आगे चल कर के समाज को आगे बढ़ावें। मैं ये बात को लिए प्रेरित करूँगा और रमुना पंचायत को आने वाला दिन में अगर पंचायत के यहाँ जनता को मैं मैं प्रणाम करता हूँ और जनता हमारी भगवान है, माता है, पिता है, सब कुछ ही जनता है। और जनता के हर दुख सुख में हर सवाल को हर मैं ये बात को लिए प्रेरित करूँगा और रमना पंचायत को आने वाला दिन में अगर पंचायत के यहाँ जनता को मैं मैं प्रणाम करता हूँ और जनता हमारी भगवान है, माता है, पिता है, सब कुछ ही जनता है। और जनता के हर दुख सुख में हर सवाल को हर समय हमें खड़ा रहूँगा और खड़ा रहते आया हूँ। आज भी जो रमुना में कमी है, यहाँ पर बहुत कमी है कि यहाँ शहरी क्षेत्र है, यहाँ अर्बन क्षेत्र का मान्यता मिलना चाहिए ताकि यहाँ पर विकास की गंगा बह सके। हमको सरकार जो है रूरल एरिया का मान्यता दी है, जिसके चलते यहाँ शहरी क्षेत्र है, पूरा विकास करने में हम लोग को कोष पूरा नहीं मिल पाता है। जो कचरा निस्तारण करना है, यहाँ पर स्वच्छता के प्रति नाली बनाना है, सफाई करना है, स्वच्छ शौचालय बनाना है। यहाँ पर ज़मीन की उपलब्ध नहीं होने के कारण आपका सुलभ शौचालय नहीं बन रहा है। माताओं और यहाँ के भाइयों के लिए रमना का बहुत बड़ा समस्या आपको खड़ा है। यह समस्या के निजात पाने के लिए प्रशासन से हम इस जीत के बाद हम कोशिश करेंगे कि रमुना में सुलभ शौचालय हो, बस का पड़ाव हो, टेंपो का यहाँ पड़ाव हो और अच्छा से अच्छा स्वास्थ्य के लिए डॉक्टर के हम लोग यहाँ बैठवाएँगे ताकि किसी झोला छाप के पास डॉक्टर मरीज को ना जाना पड़े, उनको सुलभ स्वास्थ्य की व्यवस्था हो। और आने वाला में यहाँ जितने भी बेरोजगार पढ़ लिख करके हैं, उनके रोजगार के लिए लघु उद्योग है, मनरेगा है, और वैसे सरकार से भी लड़ कर के उनको रोजगार के लिए रोजगार के लिए हम लड़ाई लड़ेंगे और युद्ध स्तर पर लड़ेंगे। हमारे साथ नौजवान रोजगार किसान के लिए हमने बहुत बीज बनवाया है, खाद बंटवाया है, लेकिन दो बरस से सरकार हम लोग को माध्यम से नहीं, पैक्स के माध्यम से बीज को वितरण कर रही है, जो किसान उपेक्षी उपेक्षित हो रहे हैं। इसके लिए मैं सरकार से लड़ाई लड़ूंगा। पहले डायरेक्ट जो बीज मिलता था उस बीज को सुविधा दिया जाए, सरकार की सब्सिडी दिया जाए, समय पर धान क्रय केंद्र हो, उसका पैसा बकाया है उसको सरकार के द्वारा धान क्रय केंद्र पर बट, बंटवारा उसको पैसा दिलाया जाए।
बहुत बहुत धन्यवाद। मैं बात कर रहा था वर्तमान मुखिया पति रामचंद्र राम जी से, तो मैं अब इनसे जानना चाहूँगा कि आप जनता से क्या अपील करेंगे?
हम जनता से अपील करना चाहते हैं कि आपके मान सम्मान के लिए, आपके सुरक्षा के लिए, आपके हित के लिए मैं लड़ाई लड़ते आया हूँ और।